मुंबई से ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, महाविकास अघाड़ी की अहम बैठक आज महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग को लेकर होगी चर्चा। ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, संजय राउत, शरद पवार इस बैठक में मौजूद रहेंगे। 48 सीटों के बंटवारे पर होगी चर्चा। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आपको बता रहे हैं, महाविकास अघाड़ी की आज अहम बैठक है। और ये भी बता दें कि इस बैठक में संजय राउत, शरद पवार मौजूद रहने वाले हैं। 48 सीटों के बंटवारे पर इस बैठक में चर्चा होगी। तो ये बड़ी और अहम जानकारी आपको बता रहे हैं, महाविकास अघाड़ी की आज अहम बैठक है। ये भी बता दें कि इस बैठक में संजय राउत, शरद पवार के साथ कई लोग मौजूद रहेंगे। महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग को लेकर इस बैठक में चर्चा होगी। 48 सीटों के बंटवारे पर इस बैठक में चर्चा होगी। तो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। इस खबर पर और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी नासिक से रवि पाटिल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि, जिस तरीके से लगातार सीट शेयरिंग को लेकर पेच फंसते हुए नजर आए थे और आज महाविकास अघाड़ी की अहम बैठक है, और क्या लगता है इस बैठक में क्या स्पष्ट हो पाएगा?
आने वाले लोकसभा चुनावों के चलते महाविकास अघाड़ी महाराष्ट्र में आगामी चुनावों की तैयारियां कर रही है, जिसके चलते आज दोपहर मुंबई में अहम बैठक होने जा रही है। आने वाले चुनाव की रणनीति तय करना, सीटों के बंटवारे को लेकर जो भी फिलहाल मौजूदा स्थिति बनी हुई है उसके बारे में चर्चा होगी।
हम्म।
दूसरी अहम बात है कि अरविंद केजरीवाल और बाकी नेताओं को जैसे जैसे महाविकास आघाड़ी को झटके लग रहे हैं, कल भी बिहार में नीतीश कुमार जी भारतीय जनता पार्टी के साथ सत्ता में वहां पर बिहार में सरकार बना चुके हैं, तो महाविकास आघाड़ी के पास जो नेता है उन नेताओं में से आवेदक कौन होगा, नेतृत्व कौन करेगा, चेहरा किसका होगा, इस बात को लेकर भी चर्चा होनी है।
हम्म। हम्म।
महाराष्ट्र में सांसद राजू शेट्टी है और वंचित बहुजन विकास आघाड़ी पार्टी के प्रकाश आंबेडकर जी है, जिनके साथ भी चर्चा महाविकास आघाड़ी कर रही है। तो कई सारे मुद्दे हैं।
हम्म।
और दूसरी अहम बात यह है कि छोटे-छोटे राजनीतिक दलों को इकट्ठा कर महाविकास आघाड़ी इस चुनाव में अपने कदम और मजबूत करने के प्रयासों में लगी हुई है, जिसके चलते यह बैठक आज दोपहर में होनी है।
हम्म। हम्म।
इस बैठक में कौन-कौन शामिल होने वाला है, इस पर, इस पर अगर हम चर्चा करेंगे तो उद्धव बाला साहेब ठाकरे शिवसेना की ओर से सांसद संजय राउत और विनायक राउत शामिल हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
शरद पवार की एनसीपी की ओर से भी नेतागण इसमें शामिल होंगे, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल है और कांग्रेस की ओर से जो है नाना पटोले जो कि प्रदेश अध्यक्ष है, उनके साथ में पूर्व मंत्री वर्षा गायकवाड़, नांदेड़ से अशोक चौहान, ऐसे कई नेता हैं जो इस बैठक में शिरकत कर सकते हैं।
हम्म। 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 जी बिल्कुल रवि, जिस तरीके से बात अगर इंडिया गठबंधन की कर ले तो लगातार झटके लगते हुए नजर आ रहा है, जहां बिहार में लगा और उसके बाद पंजाब में, और अब महाविकास अघाड़ी की आज अहम बैठक है और इसमें ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि छोटे-छोटे दलों को जो है अपने तरफ फेवर में लेने की कोशिश लगातार की जा रही है और ऐसे में 48 सीटों के बंटवारे पर जो है इस बैठक में चर्चा होगी। तो क्या लगता है, क्या स्पष्ट हो सकता है, कितना आज पेज जो है ये सीट शेयरिंग को लेकर स्पष्ट किया जा सकता है?
सीट शेयरिंग की जहां तक बात है, सभी दल अपने अपने पालडे में ज्यादा से ज्यादा सीटों को लेकर इस बैठक में चर्चा करेंगे।
हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है कि महाविकास आघाड़ी के सीटों का बंटवारा एक कालांतर के बाद की बात है। आज बैठक में अहम मुद्दा होगा डैमेज कंट्रोल कैसे किया जाए।
हम्म।
महाविकास आघाड़ी के साथ में नेता न होने के कारण पहली चर्चा ये होगी कि आघाड़ी के बिगड़े हुए इस माहौल को ठीक-ठाक जनता के सामने कैसे प्रस्तुत किया जाए, और दूसरी बात, छोटे-छोटे दलों को कन्विंस कर सीटों को बंटवारों में एक स्वर्ण मध्य जो है उन्हें यहाँ पर निकालना होगा, क्योंकि पार्टी चाहे भूतकाल में कैसे भी रही हो, इतिहास चाहे जो कुछ भी हो, वर्तमान और भविष्य की चिंता करते हुए छोटे दलों को सीटें जो है यहाँ पर बांटनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब सीटों का बंटवारा हो जाता है तो पार्टियों के जो लीडर्स होते हैं वो नाराज हो जाते हैं, उम्मीदवार नाराज हो जाते हैं, जो कि इसमें प्रत्याशी के रूप में पिछले कई सालों से तैयारियां कर रही हैं।
हम्म।
तो वो एक डैमेज कंट्रोल करना होता है कि कौन सी पार्टी किस पार्टी को अपनी जगह देगी और वहां पर हमारे जो कार्यकर्ता हैं उनके राजकीय भविष्य के लिए और क्या प्रबंध करने होंगे, इन सारे बातों की जद्दोजहद जो है माथापच्ची आज बैठक में होने वाली।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल रवि पाटिल, जिस तरीके से लगातार कयास ये भी लगाया जा रहा है कि महाविकास अघाड़ी अपने वर्चस्व को लेकर लगातार वहां पर हर बूथ पर जा जाकर काम कर रही है और ऐसे में अगर बात करें आज बैठक हो रही है और नाना पटोले की अगर बात करते हैं ना, तो लगातार नाना पाटेकर के द्वारा भी ये कयास लगाए जा रहे थे कि सीट को लेकर उनकी जो उम्मीद है उससे ज्यादा उन्हें सीट मिले, तो ऐसे में क्या लगता है कि कांग्रेस अपना पलड़ा भारी कर पाएगी?
निश्चित तौर पर जहां तक बाकी यहाँ की शरद पवार की पार्टी एनसीपी हो, चाहे उद्धव ठाकरे की शिवसेना हो, बाकी पार्टियों की तुलना में कांग्रेस स्वयं को बड़ा भाई मानती है और राज्य में सबसे ज्यादा सीटें कांग्रेस फिलहाल मांगती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म। हम्म।
जिस तरीके से राहुल गांधी यात्रा पर निकल चुके हैं, कांग्रेस इस प्रयास में जुटी हुई है कि चाहे भले ही छोटे-छोटी पार्टियां हमारे साथ जुड़ जाएं, लेकिन सबसे ज्यादा सीट हमें मिलनी चाहिए महाविकास आघाड़ी के इस गठबंधन में।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि बाकी जो पार्टियां हैं, महाराष्ट्र के राजनीतिक तुलना का अगर विचार करेंगे तो शिवसेना भी चाहती है कि हमें सीटें मिले और शरद पवार तो एक देश के स्तर पर ऐसे धुरंधर राजनेता माने जाते हैं कि कैंडिडेट को चुनकर लाने की एक खूबी उनके भीतर है।
हम्म। हम्म।
एनसीपी भी चाहती है कि सबसे ज्यादा सीटें हमें ही मिले, हमारे द्वारा ही ज्यादा से ज्यादा सांसद चुनकर के आ सकते हैं।
हम्म। रवि, जिस तरीके से अगर कांग्रेस की हम बात कर रहे हैं और बैठक का दौर भी देखने को मिल रहा है और ऐसे में पश्चिम बंगाल में जिस तरीके से कांग्रेस की मांग थी और दो सीटों पर जो है उनको सिमट कर पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी ने रख दिया था और ऐसे में अब ममता बनर्जी जो है अकेले मैदान में उतर रही है, तो ऐसे में महाराष्ट्र में क्या कुछ, अगर बात करें चुनावी माहौल में क्या कुछ देखने को मिल सकता है?
दावे तो सभी लोग करेंगे। महाराष्ट्र के राजनीति राजनीतिक माहौल की बात करें तो महाविकास आघाड़ी में जितनी पार्टियां आएंगी सीटों का बंटवारा उतना पेचीदा होता जाएगा।
हम्म।
पार्टी अपने वर्चस्व के लिए झगड़ती रहेगी। लेकिन कांग्रेस की बात करें तो पिछले जो चुनाव हुए हैं महाराष्ट्र में, जिस तरीके से हाल ही में जितने चुनाव हुए हैं उसमें कांग्रेस को नहीं दे रही है। कांग्रेस पार्टी अपना जन आधार जो है कहीं ना कहीं खोती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म।
नागपुर में जो अधिवेशन हुआ था वहीं से एक उम्मीद जगाने की कोशिश भी की गई थी, लेकिन देश की बात करें तो जिस तरीके से महाविकास आघाड़ी से कद्दावर नेता दूर हो रहे हैं, कांग्रेस चाहे जितना जोर लगा ले उन्हें सारी पार्टियों को साथ में लेकर चलना होगा।
हम्म। हम्म।
अगर समय रहते कांग्रेस सीटों के बंटवारे पर समझौता नहीं करती है तो कांग्रेस को डेफिनेटली आने वाले समय में इसकी कीमत भी चुकानी पड़ सकती है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल रवि पाटिल, ये तो देखने वाली बात होगी। आज महाविकास अघाड़ी की अहम बैठक है, लेकिन इस बैठक में क्या कुछ देखने को मिल सकता है वो देखने वाली बात होगी। फिलहाल आप हमारे साथ जुड़े, तमाम जानकारी साझा की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।